नमस्कार, मैं ज्योति सहायक आचार्य, हिंदी विभागाध्यक्ष, मामा बालेश्वर दयाल राजकीय महाविद्यालय कुशलगढ़ बांसवाड़ा के शैक्षणिक यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम स्नातकोत्तर पूर्वार्ध हिंदी साहित्य के अंतर्गत प्रथम प्रश्न पत्र और प्रथम इकाई के अंतर्गत हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का अध्ययन करेंगे। हमारे जो स्नातकोत्तर पूर्वार्ध है उसका प्रथम प्रश्न पत्र है वह हिंदी साहित्य के इतिहास से संबंधित है, जिसमें इतिहास लेखन परंपरा, प्रमुख इतिहासकार, भक्तिकाल, रीतिकाल आदि से संबंधित जो इतिहास लेखन कार्य हुआ है उसके संबंध में हमारी इकाइयाँ लगी हैं। तो प्रथम इकाई के अंतर्गत हमने प्रथम बिंदु लिया है, या कह कह सकते हैं कि प्रथम प्रकरण लिया है हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा। हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा उन्नीसवीं शताब्दी से आरंभ मानी जाती है, लेकिन कुछ पूर्ववर्ती रचनाएँ भी मिलती हैं। इन्हें वृत्त संग्रह कहा जाता है, क्योंकि इसमें विषय वस्तु का विवेचन या कालक्रम का निर्धारण नहीं किया गया, इसीलिए इन्हें इतिहास ग्रंथ तो नहीं कहा जा सकता, परंतु इन्हें वृत्त संग्रह कहा जा सकता है। और इनमें प्रमुख हैं चौरासी वैष्णवन की वार्ता, जो कि गोकुलनाथ कृत है। गोकुलनाथ कृत द्वितीय वार्ता है दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, ध्रुवदास कृत भक्त नामावली, नाभादास कृत भक्तमाल और कालिदास त्रिवेदी कृत कालिदास हजारा, जो कि प्रमुख वार्ता संग्रह हैं या जिन्हें वृत्त संग्रह कहा जा सकता है। परंतु इनमें विषय वस्तु और कालक्रम का किसी भी प्रकार से कोई विवेचन या निर्धारण नहीं है। इसके साथ में ही आ, आ, कुछ स्मरणीय तथ्य हैं जो कि ध्यान रखने योग्य हैं, जैसा कि मैंने पूर्व में भी कक्षाओं में पढ़ाया हुआ है कि जब हम हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा का अध्ययन करते हैं तो आ, अगर हमसे पूछे कि हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा, अभी जो मैंने पढ़ाया वह ग्रंथों का विवेचन है या जो लेखन कार्य किया गया है, तो इससे भी पूर्व एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जब हम इतिहास लेखन की परंपरा की बात करते हैं तो सर्वप्रथम हमें यह बात ध्यान रखना है कि हिंदी जो भाषा है और उस भाषा में जो साहित्य रचा गया है जिसमें हित का भाव है, लोक मंगल का भाव है, तो इस प्रकार से हिंदी साहित्य के इतिहास इतिहास से तात्पर्य जो बीत चुका है, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जिसमें कवियों के जीवन वृत्त, उनकी रचनाओं, उनके कृतित्व, तत्कालीन परिस्थितियों आदि का विवेचन होता है तो वह इतिहास कहलाता है। तो इस प्रकार से हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा क्या हुई कि हिंदी भाषा में रचा गया साहित्य और उस साहित्य के इतिहास को लिखने की परंपरा, और वह परंपरा कहाँ से प्रारंभ हुई, उसके कौन-कौन से प्रमुख लेखक हैं और कौन-कौन से प्रमुख ग्रंथ हैं, तो इन सब बातों का अध्ययन हम हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा में करेंगे।
इसके साथ में ही मैंने इससे पूर्व में कहा था कि हालाँकि 19वीं शताब्दी से हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा का आरंभ माना जाता है, परंतु उससे पूर्व भी कुछ ग्रंथ मिलते हैं जिन्हें इतिहास ग्रंथ नहीं कह सकते, इतिहास लेखन परंपरा के अंतर्गत नहीं कह सकते, परंतु उसकी भूमिका के रूप में हम उन्हें निर्धारित कर सकते हैं। इसके साथ ही उन्हें जैसा कि मैंने पहले भी कह चुकी हूँ कि इतिहास ग्रंथ न कहकर इन्हें हम वार्ता संग्रह कहेंगे। और इन वार्ता संग्रहों के जो रचनाकार थे या सृजनकार थे, उनके नाम भी हमने क्रम से अध्ययन किए हैं। तो इसी श्रृंखला में आगे के जो कवि हैं वह उनका विवेचन इस प्रकार से है क्रमबद्ध। फ्रेंच विद्वान गार्सा द तासी कृत इस्तवार द ला लिटरेतयुर एंदोई ए हिंदुस्तान को हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास ग्रंथ माना जाता है। इस ग्रंथ के ग्रंथ का जो प्रकाशन था वह दो भागों में किया गया था और प्रकाशन किया गया था ग्रेट ब्रिटेन और आयरलैंड की ओरिएंटल ट्रांसलेशन सोसाइटी द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस और उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। गार्सा तासी पेरिस विश्वविद्यालय में उर्दू के अध्यापक थे। ये फ्रेंच और उर्दू के विद्वान थे। और इसके साथ में ही हिंदी साहित्य का जो प्रथम इतिहास ग्रंथ था, इस प्रकार से किसी हिंदी भाषी व्यक्ति द्वारा न लिखा जाकर फ्रेंच विद्वान गार्सा तासी द्वारा लिखा गया। गार्सा तासी के इस ग्रंथ के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इसका दो भागों में प्रकाशन हुआ था, परंतु तीसरे भाग का पुनर्प्रकाशन उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था, इसीलिए इसके तीन भाग कर दिए गए। और हिंदी उर्दू कवियों का अंग्रेजी वर्णानुक्रमानुसार इसके अंदर वर्णन किया गया है, जिसमें बहत्तर हिंदी के और बाकी उर्दू के कवि हैं। इसमें हिंदुई का हिंदवी या अर्थात इसका अर्थ है हिंदी और हिंदुस्तानी और उर्दू से है। और इसके साथ में ही इस ग्रंथ के संबंध में एक महत्वपूर्ण बात जो कि नलिन विलोचन शर्मा ने अपने हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन में कही थी, उनके अनुसार यह हिंदी साहित्य का पहला इतिहास है और गार्सा तासी निस्संदेह हिंदी इतिहास के प्रथम लेखक हैं। इस ग्रंथ का अनुवाद लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने हिंदोई साहित्य का इतिहास नाम से किया है। मौलवी करीमुद्दीन साहित्य इतिहास लिखने वाले प्रथम भारतीय और दिल्ली निवासी हैं। इनके द्वारा लिखित ग्रंथ जो कि उर्दू भाषा में लिखा गया है का नाम है तज़किरा ई शुअरा ई हिंदी। इसको तबकातु सुवास भी कहा जाता है। इसका प्रकाशन वर्ष है 1848 ईस्वी।
दिल्ली कॉलेज द्वारा यह प्रकाशित हुआ था और इसमें कुल कवि या कह सकते हैं कि लेखक 104 हैं और जिसमें एक एक हज़ार चार हैं, जिसमें से हिंदी के कुल बासठ कवि इसमें सम्मिलित किए गए हैं। तासी ने अपने ग्रंथ के द्वितीय संस्करण हेतु तो इसका प्रयोग किया। कवियों के जन्म मरण के संबद्ध व्यक्तिगत जीवन की झलक काव्य संग्रह के वर्णन में आंशिक सफलता आ, इस ग्रंथ की प्रमुख विशेषताएँ हैं। इस ग्रंथ में चंद वरदाई, अमीर खुसरो, कबीर, जायसी, तुलसी आदि के कालक्रम का भी चिंतन किया गया है। प्रथम बार कालक्रम पर ध्यान किंतु नामकरण का प्रयास इस ग्रंथ में नहीं किया गया। हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा में जो अगला मुख्य नाम आता है वह है शिव सिंह सेंगर। इनके द्वारा लिखे गए ग्रंथ का नाम है शिव सिंह सरोज, जो कि दो संस्करणों में प्रकाशित हुआ था। प्रथम संस्करण था अठारह सौ तिरासी ईस्वी और द्वितीय संस्करण था अठारह सौ अठासी ईस्वी। यह ग्रंथ कालिदास हजारा पर आधारित है और इसका प्रकाशन स्थान है नवल किशोर लखनऊ से। इस ग्रंथ के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इससे पूर्व किसी भी ग्रंथ में इतने कवियों का परिचय नहीं दिया गया था, इसीलिए हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रस्थान बिंदु इस ग्रंथ को कहा गया है। इस ग्रंथ को हिंदी साहित्य इतिहास का प्रस्थान बिंदु कहा गया, परंतु पूर्णतः विश्वसनीय न होने के बावजूद भी हिंदी की जड़ की खोज करते हुए कवि पुंड तक पहुँचा गया है। यह ग्रंथ हिंदी का प्रथम वृत्त संग्रह है। कवियों को क्षति अनुसार लगभग अलग अलग रखा है, अर्थात कालक्रमानुसार उनका वर्णन करने का प्रयास किया गया है। उत्तरार्ध में 1003 कवियों के जीवन चरित्र आकार आदि क्रम में छह सौ सत्तासी कवियों की तिथियाँ भी इस ग्रंथ में दी गई है। अर्थात आकार आदि क्रम का अर्थ है कि इनका जो विवेचन है वह नाम या वर्णानुक्रम के अनुसार है कवियों का विवेचन। जॉर्ज ग्रियर्सन का हिंदी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा में अमूल्य योगदान है। इनके लिखे ग्रंथ का नाम है the modern vernacular literature of Hindustan, जो कि सन अठारह सौ अठासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। यह ग्रंथ एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की पत्रिका के विशेषांक के रूप में प्रकाशित हुआ था। शिव सिंह सरोज का ऋण स्पष्टतः इस ग्रंथ में स्वीकार किया गया है और यह ग्रंथ अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था और इसमें केवल हिंदी के कवियों का विवेचन किया गया था।
इस ग्रंथ में हिंदुस्तान से अभिप्राय है हिंदी भाषा भाषी प्रदेश। साथ ही उन्होंने स्पष्ट किया है कि इसमें न तो संस्कृत प्राकृत को शामिल किया गया है, न ही अरबी फारसी मिश्रित उर्दू को। इस प्रकार यह स्पष्टतया हिंदी से संबंधित इतिहास ग्रंथ है। नौ सौ बावन कवियों का वर्गीकरण काल क्रमानुसार करते हुए उनकी प्रवृत्तियों को स्पष्ट करने का प्रयास इस ग्रंथ में किया गया है। काल विभाजन का प्रयास है इसके अंतर्गत इसमें बारह अध्याय बारह अध्याय के अंतर्गत काल विभाजन का प्रयास किया गया है। प्रत्येक अध्याय एक काल का द्योतक है, दोषपूर्ण है लेकिन प्रथम और महत्वपूर्ण प्रयास है। अनेक विद्वानों ने इसे हिंदी का प्रथम इतिहास ग्रंथ स्वीकार किया है। इनमें डॉक्टर किशोरी लाल गुप्त प्रमुख हैं। इस ग्रंथ की प्रमुख देन यह है कि इसमें चारण काव्य, धार्मिक काव्य, प्रेम काव्य, दरबारी काव्य के रूप में हिंदी साहित्य को बांटा गया है। भक्ति काल को पंद्रहवीं शताब्दी का धार्मिक पुनर्जागरण कहा गया है। इसके साथ ही सर्वप्रमुख या महत्वपूर्ण देन यह रही कि सोलहवीं शताब्दी के युग अर्थात भक्ति काल को हिंदी का स्वर्ण युग कहा गया। सर्वप्रथम स्वर्ण युग जॉर्ज ग्रियर्सन ने कहा था। सच्चे अर्थों में प्रथम हिंदी इतिहास है। नलिन विलोचन शर्मा के अनुसार कि विधेयवादी इतिहास के आदम प्रवर्तक शुक्ल जी नहीं, प्रत्युत ग्रियर्सन है। और इन्होंने इस ग्रंथ में सर्वाधिक सहायता शिव सिंह सरोज से ली है। इसके साथ में ही डॉक्टर किशोरीलाल ने उन्नीस सौ सत्तावन में हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास नाम से इसका अनुवाद किया है। कवियों व लेखकों का कालक्रमानुसार वर्णन तथा प्रवृत्तियों का स्पष्टीकरण, सांस्कृतिक परिस्थितियों व प्रेरणा स्रोतों का उद्घाटन इस ग्रंथ की प्रमुख विशेषता है। हिंदी भाषा साहित्य की दृष्टि से प्रथम बार क्षेत्र निर्धारण किया गया है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास कृत हिंदी कोविद रतनमाला, जो कि दो भागों में सन 1909 और 1914 ईस्वी में प्रकाशित हुई, जिसमें 40 कवियों की जीवनी और साहित्य का विवेचन हमें मिलता है। इसके अतिरिक्त इन्होंने हिंदी भाषा और साहित्य और हिंदी भाषा का विकास नामक ग्रंथ भी लिखे हैं। इसी परंपरा में अगला महत्वपूर्ण नाम आता है मिश्र बंधुओं का। मिश्र बंधु पंडित गणेश बिहारी मिश्र, डॉक्टर श्याम बिहारी मिश्र और डॉक्टर सुखदेव बिहारी मिश्र। इन्होंने हिंदी नवरत्न, जो कि 1910 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, यह एक ग्रंथ लिखा, लेकिन यह एक इतिहास ग्रंथ नहीं है, इसमें मात्र नौ कवियों की तुलना की गई है। इनका जो द्वितीय महत्वपूर्ण इतिहास लेखन परंपरा से संबंधित ग्रंथ रहा है वह है मिश्र बंधु विनोद, जो कि चार भागों में प्रकाशित हुआ था और जिसमें 2250 पृष्ठ मिलते हैं। इसके प्रथम तीन भाग 1913 ईस्वी में और चौथा भाग 1934 ईस्वी में प्रकाशित हुआ।
हिंदी नवरत्न जो कि मिश्र बंधु विनोद के प्रथम तीन भागों का हम कह सकते हैं कि पूरक हैं, जो कि 1913 ईस्वी में प्रकाशित हुए थे। इसमें लगभग पाँच हज़ार कवियों का जीवन वृता, वृतांत है, वह संग्रहित है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने भी इसके संबंध में कहा है, जब उन्होंने अपना इतिहास ग्रंथ लिखा था, तब उन्होंने यह कहा था भूमिका में कि कवियों के परिचयात्मक विवरण मैंने प्राय मिश्र बंधु विनोद से ही लिए हैं। इसके साथ ही इस ग्रंथ की महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें स्थान स्थान पर काव्यांग विवेचन, तुलनात्मक पद्धति का अनुसरण करते हुए कवियों की श्रेणियाँ बनाने का प्रयास किया गया है। देव बिहारी विवाद को जन्म दिया इस ग्रंथ ने, जो कि अगले दस वर्षों तक चर्चा का विषय रहा। इसके साथ ही अनेक अज्ञात कवियों को भी ये प्रकाश में लेके आए। कवियों का साहित्यिक महत्व निर्धारण किया। कवियों का सापेक्षिक महत्व निर्धारण के लिए इन्होंने चार श्रेणियाँ बनाई। आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित हिंदी साहित्य का इतिहास, जो कि उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में प्रकाशित किया गया था, और यह ग्रंथ नागरी प्रचारणी सभा द्वारा प्रकाशित हिंदी शब्द सागर की भूमिका भूमिका के रूप में हिंदी साहित्य का विकास के नाम से प्रकाशित हुआ था। बाद में इसको स्वतंत्र पुस्तक के रूप में उन्नीस सौ उनतीस में हिंदी साहित्य का इतिहास नाम से प्रकाशित किया गया और 1940 में इसका संशोधित और प्रवर्धित संस्करण आया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा में अपना अमूल्य और अद्वितीय योगदान है। इस ग्रंथ की जो महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि मूल विषय को आरंभ करने से पूर्व ही संवत 1050 से संवत उन्नीस सौ चौरासी तक के 900 वर्षों के इतिहास को सुस्पष्ट चार भागों में विभाजित किया गया और लगभग 1000 कवि, कवियों का इसके अंदर विवेचन दिया गया। सर्व सर्वप्रथम साहित्य इतिहास को आलोचना से इन्होंने प्रथम किया, जिसमें अपने वैज्ञानिक और विकासवादी दृष्टिकोण का परिचय इन्होंने इस ग्रंथ के माध्यम से दिया। साहित्य इतिहास के प्रति निश्चित व स्पष्ट दृष्टिकोण का परिचय देते हुए युगीन परिस्थितियों के संदर्भ में विकास क्रम की व्याख्या 900 वर्षों के इतिहास को चार भागों में विभाजित कर दोहरा नामकरण किया। तो यह एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि इन्होंने विधेयवादी या कह सकते हैं कि एक वैज्ञानिक पद्धति का इस्तेमाल किया हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन परंपरा में। संपूर्ण इतिहास को चार भागों में विभाजित किया और दो दोहरा नामकरण किया। जैसे इन्होंने कह सकते हैं कि प्रथम काल या आदि काल था और द्वितीय को इस, इन्होंने भक्ति काल कहा। तो इस प्रकार से इन्होंने आधुनिक काल को गद्य काल का नाम दिया। इस प्रकार से इन्होंने हर काल का नामकरण किया। भक्ति काल को चार शाखाओं में सर्वप्रथम शुद्ध दार्शनिक और आ, कह सकते हैं धार्मिक आधार पर प्रतिष्ठित किया। अर्थात इन्होंने भक्ति काल को सर्वप्रथम निर्गुण शाखा और सगुण शाखा, और फिर उन दोनों शाखाओं के पुनः दो दो भेद इन्होंने किए या दो दो भाग इन्होंने अपने इस ग्रंथ में किए। पहली बार लेखकों के बजाय उनकी रचनाओं के साहित्यिक मूल्यांकन को महत्व दिया। सेंगर, ग्रियर्सन, मिश्र बंधुओं के इतिहास को कविवृत्त संग्रह इन्होंने कहा। हिंदी साहित्य के 900 वर्षों के इतिहास को चार कालों में विभक्त इन्होंने इस प्रकार से किया। आदि काल को संवत 1050 से 1375 तक, भक्ति काल को संवत 1375 से 1700 तक और रीति काल को 1700 से 1900 संवत तक और आधुनिक काल को संवत 1900 से अब तक। तो यह एक इनका बहुत ही अमूल्य योगदान रहा हिंदी साहित्य इतिहास लेखन परंपरा में। आज हमने हिंदी साहित्य की इतिहास लेखन परंपरा के अंतर्गत हमने भूमिका का अध्ययन किया, प्रमुख वार्ता संग्रहों का अध्ययन किया। जॉर्ज ग्रियर्सन, गार्सा दत्ता, शिव सिंह सेंगर, श्याम सुंदर दास, मिश्र बंधु और आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इनके इतिहास ग्रंथों का अध्ययन हमने आज के इस वीडियो में कहा किया। शेष रहे वीडियो शेष रही इतिहास लेखन परंपरा से जो संबंधित प्रमुख कह सकते हैं कि इतिहास लेखक कार हैं या इतिहास लेखन का कार्य किया है, उन लेखकों के ग्रंथों का और उनका ग्रंथ का संक्षिप्त परिचय हम अगली वीडियो में करेंगे। आज की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है। धन्यवाद।